दोस्तो मेरे पास एक और यूनिक प्रड़क्ट आ चुका है यह स्मार्ट वॉच है जो कि खास बच्चों के लिए बनाया हुआ है यह नेक्स जेन किज स्मार्ट वॉच है इसकी यूनिक चीज यह है कि इसमें सिम स्लॉट है मतलब कि अगर आप चाहे तो इसमें सिम कार्ट द बनाया हुआ है और यह पैरेंटल कंट्रोल के साथ में आता है मतलब कि जो पैरेंट्स है वो बच्चों का जो एक्टिविटीज है उन्हें इस स्मार्ट वॉच के जरिये मॉनिटरिंग कर पाएंगे और यह काफी एडवांस टाइप का भी है चलिए चक करते हैं कि बॉक्स की फीचर्स है वो यहां पर मेंशन किया हुआ है टू वे वोईज और वीडियो कॉलिंग सपोर्ट करता है इसमें टू मेगापिक्सल का कैमरा भी दिया हुआ है वन टच एस फीचर के साथ में आता है रिमूबल डिटेक्शन के भी साथ में आता है जैसे कि मैंने कहां यह ज और इसमें fun games भी दिया हुआ है और बहुत सारे utilities के साथ में भी आता है चलिए मैं आपको फटाफरीस की unboxing करके बताता हूँ यह दिखें इस परकार से इसे पैक किया हुआ है काफी premium type की packing है और box के अंदर यह है वो smart watch again इसका जो look and feel है काफी अलग है in fact बच्चों को यह काफ भी दिया हुआ है charging dock जो की अलग प्रकार का है अगर आप watch की तरफ ध्यान दे तो जो charging points है यहां पर दिया हुआ है अभी जो smart watch है दूसरे smart watches के comparison में काफी अलग है तो यह है watch out company का next gen kids smart watch और इसे इस प्रकार से बनाया हुआ है कि जो kids है उन्हें खास करके यह काफी पसंद आने वाला है थोड़ा सा bulky design है लेकिन यह जो design है से थोड़ा सा tough type का भी बनाता है अलग-अलग color options में available है और जो build up finishing है काफी बढ़ी आ है नीचे से यह रिखे इस प्रकार का दिखता है यह अपने unique type के charger के साथ में आता है यहां पर एक button दिया हुआ है यहां पर दो buttons दिया हुआ है आप एक nano sim दाल सकते हैं 4G support के साथ में तो जो calling और receiving functionality है इसमें भी आ जाएगी मतलब कि यह जो smartwatch है इसका उप्यों करके जो बच्चे हैं वो call भी कर पाएंगे और call को receive भी कर पाएंगे strap की quality काफी बढ़िया है spring mechanism दिया हुआ है जैसा कि आपको दूसरे smartwatch में मिल में दिया हुआ है उसके बार में बताता हूँ यह बटन है से प्रेस करते ही यह दिखे इस प्रकार का default watch face है अगर आप चाहे तो इसे change कर सकते हैं यह वाला select करते हैं यह देखें उपर से नीचे swipe करेंगे तो आपको यह सारे options मिलते हैं और नीचे से उपर swipe करेंगे तो यह देखें इस प्रकार के तो जो kid है अगर चाहें तो यह जो games है इन्हें भी खेल सकते हैं सिर्फ एक game नहीं बलकि और भी कुछ games दिया हुआ है यह देखें यह जो games है खास करके इस watch के लिए बनाया गया है और खास करके बच्चों के लिए watch को setup है यह थोड़ा सा अलग प्र सकते हैं kids को भी track कर सकते हैं safe zones बना सकते हैं मतलब कि अगर kid उस range के बाहर जाएगा उस zone के बाहर जाएगा क्योंकि इस watch में built-in GPS दिया हुआ है tracking असानी से हो जाएगा तो जैसे ही जो kid है zone के बाहर जाएगा तो जो parent है उसे notification मिल जाएगा family आप setup कर सकते है history exactly पता चलेगा क कि जो kid है वो कहां कहां पर गया था alarm है friends class mode दिया हुआ है एक तरह से do not disturb wifi setup आप यहां से कर सकते हैं care time call limit क्योंकि एक 4G smart watch है और अगर आप sim का उपयोग कर रहे हैं तो जो kid है वो calling कर पाएगा तो यहां से आप जो call limit है उसे set कर सकते हैं तो यहां पर take off alert भी दिया हुआ है तो अगर जो kid है इस watch को निकालता है तो जो parents है उन्हें notification मिल जाएगा video chat forbidden का भी option दिया हुआ है क्योंकि यह जो smart watch है इसमें built-in camera दिया हुआ है video chat possible है तो बहुत सारे जो controls है वो parents कर पाएगे shutdown forbidden का भी option दिया हुआ है जो kid है अगर वो चाहें तो भी जो smart watch है इसे off नहीं कर पर पाएंगे यहां से आपको exactly बता चलता है कि जो live location है kid का वो कहाँ पर है और यह जो चार options आप देख रहे हैं यहां पर calling option दिया हुआ है वैसे इसमें मैंने SIM नहीं दाला हुआ है लेकिन अगर SIM होता तो directly call होता और यहां पर step counts भी आपको बता चलेगा जो kid है उसके physical activities के बार में जानकर है आपको यहां पर मिल जाएगा और यह hearing option दिया हुआ है automatically जो watch है उसे यह smartphone है डाल करने वाला है आप सुन पाएंगे कि आपको बच्चा है वो कहां पर है और जो environment है वहां पर जो आवाजे आ रही है वो कैसी है ताकि आपको idea मिल जाए कि आपको बच्चा ह वो क्या कर रहा है वीडियो कॉलिंग का भी option दिया हुआ है उसका उप्योग करके मैं जो watch है से call कर सकता हूँ और जब kid pick up करता है तो यह देखे इस परकार से मैं monitoring कर पाऊंगा और voice chat का भी option दिया हुआ है यहां से आपको exactly पता चाज़ाता है कि जो activities है वो क्या कर रहा है आपका बच्चा क्या कर रहा है उसने watch को निकाला है यह देखें यहां पर मुझे पता चल रहा है और अगर मैं चाहूं तो यहां से voice message भी भेज सकता हूँ तो यह जो smart watch है यह IP54 certified है और इसे आप videos और voice calls के लिए भी उप्योग कर पाएंगे तो दोस्तों यह भी एक unique product है ज लिंक जहां से आप इसे खरीद सकते हैं वो मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है यह smart watch आपको कैसा लगा comments के मादें से मुझे जरूर बताएए इस वीडियो को like जरूर कीजिए और देखते रहिए